ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। विधानसभा का दंगल लगातार जारी है और लगातार हम अलग अलग जगहों से उत्तर प्रदेश में क्या कुछ हालात बन रहे हैं उसकी तस्वीरें सीधे आप तक साझा कर रहे हैं। इसी कड़ी में सबसे पहले अब आपको लिए चलते हैं अलीगढ़ की ओर, जहां से खबर आ रही है कि अलीगढ़ के अतरौली विधानसभा के गांव कल्याणपुर हिम्मतपुर में पुल की मांग उठा रहे ग्रामीणों ने वोटों का बहिष्कार किया है। ग्रामीणों ने कहा है कि हम लोग पुल की मांग कर रहे थे, लेकिन मौजूदा सरकार ने हमारी नहीं सुनी, इसीलिए पूरा गांव मिलकर वोटों का बहिष्कार कर रहा है। हालांकि कुछ ग्रामीणों की ओर से वोट डाले गए हैं, लेकिन बधाई गांव में पुल न बनने की वजह से लोगों में खासी नाराजगी देखने को मिल रही है। लोग वोटों का बहिष्कार करते हुए यहां पर नजर आ रहे हैं। तो लोगों में खासा आक्रोश यहां पर देखने को मिल रहा है। चुनाव का बहिष्कार उनके ओर से सीधे साफ तौर पर किया गया है। तो एक बड़ी तस्वीर यहां से निकलकर सामने आ रही है।
पुल की समस्या है सर जी, जो वोट नहीं डाल रहे हम। पुल मतलब गांव की जनता पूरी परेशान है पुल की वजह से। रेलवे स्टेशन पर नहीं जा सकते, ट्रेन निकल जाती है, कहाँ होके जाएं, काली नदी में होके जाएं, कहाँ तो पानी में होके, इसी वजह से हम वोट नहीं डाल रहे। रेलवे लाइन का पुल है, रेलवे की उसने मतलब पुल की पटियां निकलवा दी है और अब मतलब जाएं तो कहाँ होके जाएं।
तो चलिए, क्या कुछ हालात हैं वहां पर, क्या स्थितियां हैं, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। ZA Khan सहयोगी हमारे साथ में बन चुके हैं। आपसे जानना चाहेंगे कि क्या कुछ अभी तस्वीरें यहां से निकल कर आ रही, क्योंकि चुनाव आज हो रहे हैं, एक एक वोट की, एक एक मत की बहुत ज्यादा यहाँ पर स्थिति जो है वो चुनाव जो प्रत्याशी है उसकी जीत और हार तय करती है। ऐसे में पूरा गांव एकजुट हो गया है और पूरे गांव वालों ने मिलकर चुनाव का बहिष्कार कर दिया है।
जी मैडम, मैं आपको बता दूं कि कल्याणपुर गांव है अतरौली विधानसभा क्षेत्र के 73 विधानसभा क्षेत्र अतरौली के में, वहाँ काली नदी पर पुल न होने के कारण लोगों में काफी गुस्सा लोग हैं और उनका कहना है कि यहाँ का पुल नहीं तो हम वोट नहीं। लोगों का कहना है कि ये जो है काली नदी पार करने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। जी
चलिए, तो पूरा गांव यहाँ पर एकजुट हो गया है, लेकिन इस बीच ये समझना भी जरूरी है कि जब चुनाव के पहले प्रत्याशी यहाँ पर कैंपेनिंग करते हैं, डोर टू डोर उनकी ओर से कैंपेनिंग किया जाता है, वोटों की अपील उनकी ओर से की जाती है, तो क्या उस वक्त वोटिंग का जब प्रचार यहाँ पर राजनीतिक दलों की ओर से जब अपने लिए किया जा रहा था, क्या उस वक्त ग्रामीणों ने अपनी ये मांग वहां पर उनके समक्ष में नहीं रखी?
जी, ग्रामीणों ने कई बार प्रदर्शन किया है इसको लेकर और उन्होंने जो है कई बार मांग की है, लेकिन जो भी प्रत्याशी आता है वो अपने जो आश्वासन देकर चला जाता है। इसी को लेकर वो त्रस्त होकर ग्रामीणों ने आज जो है मतदान का बहिष्कार किया है।
जी, एक और यहाँ पर यह खबर आ रही है कि चुनाव का बहिष्कार सभी ग्रामीणों ने मिलकर किया है, लेकिन दूसरी ओर यह खबर भी आ रही थी कि कुछ लोगों ने जरूर अपने मताधिकार का प्रयोग किया है आज के दिन के लिए।
जी, कुछ लोगों ने मत डाल दिए हैं जो इस चीज को बहिष्कार में शामिल नहीं है, उन लोगों ने मत डाल दिए हैं। तो अधिकतर लोग जो हैं पुल को लेकर मांग कर रहे हैं और इसी को लेकर मत बहिष्कार किया है।
तो अभी क्या कुछ हालात है? क्या कोई स्थानीय प्रशासन की ओर से या कोई इलेक्शन कमीशन की ओर से कोई एक स्थानीय अधिकारी यहाँ पर आया है जो लोगों को समझाइश दे सके, ताकि वे उनको समझाइश दें और वे अपने मताधिकार का प्रयोग करें पोलिंग बूथ पर पहुंचकर?
जी, वहाँ पर अभी जो है अधिकारियों को सूचना दे दी है, कुछ ही देर में अधिकारी पहुंचने वाले हैं जो उनको समझाने का प्रयास करेंगे। उसका थोड़ी देर में आपको लाइव भी दिखा दिया जाए, तस्वीर भी भेज दी।
चलिए, बिल्कुल, तमाम जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया आपका। तो यहाँ पर आपको बता दें कि आज 58 सीटों पर चुनाव हो रहे हैं, सभी प्रत्याशियों की किस्मत दांव पर लगी है, जनता अपना फैसला सुरक्षित लगा रही है और वहीं एक एक वोट काफी अहम और महत्वपूर्ण माने जाते हैं। एक एक वोट प्रत्याशी की जीत और हार का फैसला करती है। ऐसे में पूरे गांव वालों ने मिलकर नाराजगी के चलते यहां पर खासे आक्रोशित में नजर आ रहे हैं और चुनाव का बहिष्कार उन्होंने कर दिया। देखने वाली बात होगी कि आगे क्या कुछ और कैसी स्थिति यहाँ पर निर्मित होती है। चलिए अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। तो विधानसभा चुनाव में आज पहले चरण का मतदान उत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। सभी पार्टियों के पदाधिकारी, सांसद, मेयर भी अपने अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं और आम जनता को भी मतदान के लिए प्रेरित भी कर रहे हैं। इसी क्रम में आज गाजियाबाद से राज्यसभा सांसद डॉक्टर अनिल अग्रवाल भी अपने मत डालने के लिए मतदान स्थल पर पहुंचे और मतदान किया। ऐसे में गाजियाबाद से हमारे संवाददाता हैदर अली ने राज्यसभा सांसद डॉक्टर अनिल अग्रवाल से इस खास मौके पर बातचीत की।
मौजूद है राज्यसभा सांसद डॉक्टर अनिल अग्रवाल, जो आज अपने मत का प्रयोग करने के लिए अपने फैमिली के साथ यहाँ आए हैं और जिन्होंने अपना मत का प्रयोग किया है। सर, आज ये दिखा दीजिए जरा, आपने मत किया है, पूरी फैमिली है उनकी, उनकी डॉटर है, उनकी वाइफ है, उनके बेटे हैं। और जान लेते हैं सर, आज मत का प्रयोग किया है, एक अटपटा सा सवाल है, किसको जिताने वाले हैं, कितने सीटों से जीतने वाले हैं और गाजियाबाद का क्या समीकरण है उसके बारे में?
गाजियाबाद में हम पांचों सीटें जीत रहे हैं और गाजियाबाद की जनता बहुत बुद्धिमान है, उसके सामने स्पष्ट है कि किसने उनका विकास किया है, किसने उनको बेहतर कानून व्यवस्था की है और किसने उन्हें बेहतर बिजली दी है और किन लोगों ने उनको लूटा है, परेशान किया है। तो मेरे साथ पूरी प्रदेश की जनता भी माननीय योगी जी, माननीय मोदी जी के कार्यकाल को एक तरह से एंडोर्स कर रही है और जो सबका विकास हुआ, बेहतर कानून व्यवस्था हुई है, बेहतर लोगों को मकान मिले हैं, लोगों को शौचालय मिले हैं, ये सारी चीज़ें जनता के सामने हैं।
सर, किसान आंदोलन 13 महीने चला, गाजियाबाद में इसका प्रभाव देखने को मिल रहा है?
नहीं, देखिए, किसान आंदोलन, ये बात ठीक है, हम किसान भाइयों को अपनी बात नहीं समझा पाए, लेकिन किसान भी जानता है कि किसने उनको उस किसान सम्मान निधि, 70 वर्ष में किसी ने उनको किसान सम्मान निधि नहीं दी, किसी ने उनको यूरिया जो है बेहतर नहीं उपलब्ध कराया। हमने यूरिया की कोटिंग की और यूरिया की कालाबाजारी रोकी, लोगों को यूरिया मिलना शुरू हुआ है। किसान फसल बीमा योजना है, आसान किश्तों पे उनको ऋण उपलब्ध कराया जा रहा है। हमने धरातल पे काम किया है।
और मैं आपको बता दूं, ये अगर तीनों कृषि कानून लागू हो जाते तो वास्तव में किसानों का हित होता। मैं आपको उदाहरण बताता हूं, बुलंदशहर की मंडी में और गाजियाबाद की मंडी में ही रेट में अंतर है। आप देखिए, गाजियाबाद में रेट बेहतर होता है तो किसान, हर व्यक्ति को अपनी उपज और अपना प्रोडक्शन कहीं भी बेचने का अधिकार है, किसान भाइयों को नहीं। तो ये कुछ लोगों ने इस आंदोलन को भ्रमित किया है। और आप देखिएगा आने वाले समय में जो किसान भाइयों की हमने समिति गठित की है, वो खुद इस बात को कहेंगे कि जो कानून थे उनको लागू किया जाए। पूरे प्रदेश में वैक्सीनेशन चला है और निगरानी समितियों के माध्यम से जिसको जरा सी भी दिक्कत हुई तुरंत उसके घर पे हमने मेडिकल किट उपलब्ध कराई है। ये सारी चीज़ें हैं। और माननीय योगी आदित्यनाथ जी अकेले मुख्यमंत्री हैं जो कोविड ग्रसित होने के बावजूद जनता के बीच में आए, गाजियाबाद में आए। आप सब लोग उसके साक्षात जो हैं गवाह हैं।
बने रहिए जनता टीवी के साथ। हैदर अली संवाददाता, गाजियाबाद।
चलिए, इसी बीच एक बड़ी खबर भी आपको बता रहे हैं एतमादपुर विधानसभा से संबंधित, जहां पर एतमादपुर विधानसभा के एक पोलिंग बूथ पर हंगामा हुआ है। बूथ के बाहर एक महिला और पुरुष ने मिलकर यह हंगामा किया है। विवाद की स्थिति यहां पर निर्मित हुई है। महिला ने बूथ कर्मचारियों पर आरोप लगाया है। बूथ के अंदर कर्मचारियों ने वोट नहीं डालने दिया, ये महिला की ओर से आरोप लगाया गया है। एतमादपुर विधानसभा के बाहर की स्थिति है जहां पर यह स्थिति निर्मित हुई है। वाद विवाद जैसी स्थिति यहां पर दिखाई दे रही है, क्योंकि यहां बूथ के बाहर एक महिला और पुरुष ने हंगामा किया। महिला ने बूथ कर्मचारियों पर आरोप लगाया। महिला का कहना है कि बूथ के भीतर कर्मचारियों ने उन्हें वोट डालने नहीं दिया। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हंगामे जैसी स्थिति निर्मित हुई है। महिला और पुरुष ने मिलकर यह हंगामा किया। एतमादपुर विधानसभा क्षेत्र की ये घटना आपको बता रहे हैं। बूथ के अंदर कर्मचारियों ने वोट नहीं डालने दिया, ये महिला ने सीधे साफ तौर पर यहाँ आरोप लगाया। एक पोलिंग बूथ पर यह हंगामा हुआ है। एतमादपुर विधानसभा क्षेत्र के बूथ के बाहर एक महिला और पुरुष ने मिलकर यह आरोप लगाया है। महिला ने बूथ कर्मचारियों पर यह आरोप लगाया। उसका सीधे साफ तौर पर महिला का कहना था कि बूथ के अंदर कर्मचारियों ने उन्हें अपने मताधिकार का प्रयोग करने नहीं दिया। चलिए, तो अलग अलग जगहों से हमारे साथ में सहयोगी जुड़े हुए हैं और हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ और कैसी स्थिति यहाँ पर निर्मित हो रही है। सबसे पहले इसी क्रम में न्यूज रूम की ओर लिए चलते हैं। सहयोगी अमित हमारे साथ में बने हुए हैं। अमित, जानना चाहेंगे अभी तक की क्या कुछ स्थिति यहाँ पर दिखाई दे रही है, कैसे समीकरण और कैसे हालात यहाँ पर अभी बनते दिखाई दे रहे हैं, अब तक की क्या कुछ अपडेट?
बिल्कुल प्रीता, सबसे बड़ी अपडेट तो यही है कि इस वक्त पीएम मोदी सहारनपुर में हैं और वो एक जनसभा को संबोधित कर रहे हैं। और आपको ये भी बता दें कि पीएम ने एक बार फिर से अपने उसी वाक्य को दोहराया कि Uttar Pradesh में बीजेपी की जरूरत है। और जिस तरह से हमने 2017 के समीकरण देखे थे जबकि चुनावी नतीजे सामने आए थे, तब बीजेपी एक बड़ी लीड के साथ यहां पर सरकार बनाने में कामयाब हुई थी। और माना यही जा रहा था कि योगी की जो लहर है इस बार, चूंकि सीएम फेस के तौर पर बीजेपी ने योगी पर ही दांव खेला है और तमाम जो विभिन्न विपक्षी दल है वो कहीं ना कहीं ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि Uttar Pradesh में जो विकास का मॉडल पेश किया गया था 2017 में, उस पर काम नहीं हुआ। हालांकि भारतीय जनता पार्टी का ये दावा अलग है कि हमने जो वादे किए थे उसमें 92% हम पूरे करने में सफल रहे हैं। लेकिन वहीं अगर आपको बता दें कि सुबह से जिस तरह से अलग अलग जगहों से रुझान सामने आए, जिस तरह से वोटरों के रिएक्शंस आए और हमने जनता तक पहुंचाए भी है, तो कहीं ना कहीं जो किसान आंदोलन था जो कि 13 महीनों तक चला दिल्ली बॉर्डर पर, उसका भी असर Uttar Pradesh में देखने को मिला। लखीमपुर खीरी की जो घटना थी जहां पर किसानों को कुचल दिया गया था, 7 किसानों की मौत हुई थी, उसका भी एक असर देखने को मिला। तो कहीं ना कहीं कुछ घटनाक्रम ऐसे रहे हैं जो हाल फिलहाल में 2 सालों के अंदर Uttar Pradesh में घटित हुए हैं कि बीजेपी के लिए साख बचाना बहुत जरूरी होगा। और इसे मुद्दा बनाकर हमने देखा कि जिस तरह से कांग्रेस भी लोगों के बीच में गई, चाहे हम हाथरस की बात करें, चाहे लखीमपुर हिंसा की हम बात करें, कांग्रेस के जितने दिग्गज थे, पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी हर मोर्चे पर डटी रहती थी, पीड़ितों के घर जाकर उनसे संवाद करती थी, मुलाकात करती थी। लड़की हूं लड़ सकती हूं का नारा कांग्रेस ने शोकेस किया था। और महिला सशक्तिकरण भी एक बड़ा मुद्दा Uttar Pradesh चुनाव में रहा, जिसे लेकर के जो पार्टी थी वो उतरी सड़कों पर और कहीं ना कहीं बीजेपी के विरोध में प्रचार किया। वहीं दूसरी तरफ अगर हम अन्य राजनीतिक दलों की बात करें, चाहे हम समाजवादी पार्टी की बात करें जिसके प्रमुख अखिलेश यादव हैं, उनका आरएलडी के साथ गठबंधन, ये भी काफी सियासी समीकरण को बदलता हुआ वहां पर नजर आया।
जी
और निश्चित तौर पर यह माना जा रहा है कि आज जो पहला चरण है वो काफी अहम है। 58 सीटों पर वोटिंग हो रही है, 11 जिले इसमें।
चलिए, बिल्कुल बिल्कुल। तो पहला चरण काफी अहम है जिस पर सभी की निगाहें टिकी हुई है, क्योंकि राजनीतिक पार्टियों की अगर बात करें तो सभी अपने जीत को लेकर काफी आश्वस्त नजर आ रहे हैं। पुरजोर कोशिश सभी राजनीतिक दलों ने अपनी ओर से यहां पर लगाई है। आप बने रहिएगा अमित हमारे साथ में। अब मथुरा में क्या कुछ हालात है, कैसे समीकरण वहां पर बनते दिखाई दे रहे हैं, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। सुरेश सैनी हमारे साथ में बने हुए हैं। सुरेश, आपसे जानना चाहेंगे कितने प्रतिशत वोटों की यहाँ पर वोटिंग हो चुकी है, क्योंकि पिछले चुनावों की अगर बात करें तो यहाँ पर बीजेपी का वर्चस्व रहा है, लेकिन वहीं एक सीट पर सपा ने भी जीत का परचम लहराया था यहाँ पर।
जी, मैं आपको बता दूं, अभी तक मथुरा में समथिंग 25% से वोटिंग ज्यादा हो चुकी है और जिस तरह से अभी तक जो वोटरों का उत्साह है वो भारी संख्या में देखने को मिल रहा है। वोटिंग जहाँ पे मशीनों के साथ साथ जहाँ पे जो बूथ बनाए गए हैं वहाँ पे लंबी लंबी लाइनें वोटिंग के लिए लोगों की लगी है, जहाँ पे महिला पुरुष बढ़ चढ़ के अपने मतदान का जो प्रयोग कर रहे हैं। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो मथुरा के माठ क्षेत्र में जो नगला सपेरा है वहां पर कुछ समस्याओं को लेकर के गाँव में लोगों ने वोटिंग का बहिष्कार भी किया है, क्योंकि उनका कहना है कि उनको आरक्षण नहीं मिला, उनको आरक्षण की मांग है और गांव में कोई भी विकास की योजना नहीं पहुंच पाई है, तो इसलिए वो वोटिंग का बहिष्कार कर रहे हैं। वहीं एक बूथ पर ऐसा भी देखने को मिला है जहां पर दूल्हा ससुराल से वापस आते ही सबसे पहले अपना मतदान करने गया है और मतदान के साथ साथ जो है वो मतदान करके फिर अपने घर पहुंच रहा है। तो ऐसे भी कुछ रंग देखने को मथुरा में मिल रहे हैं जो वोटों का एक तरह से बताते हैं कि जो लोकतंत्र का जो उत्सव है उसमें किस तरह से लोग अपनी भागीदारी कर रहे हैं और कितना उत्साह उनमें देखने को मिल रहा है।
चलिए बिल्कुल, तो यहाँ पर देखने वाली बात होगी क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसी स्थितियां भी यहाँ पर ऑपोजिट निर्मित हो रही हैं कि लोगों में आक्रोश भी देखने को मिल रहा है। कुछ जगहों पर लोगों में आक्रोश देखने को मिला जिसकी वजह से उन्होंने चुनाव का बहिष्कार भी कर दिया। आप बने रहिएगा हमारे साथ में। अब आपको बुलंदशहर की ओर लिए चलते हैं, अनिल कुमार मीणा हमारे साथ में बने हुए हैं। अनिल, आपसे जानना चाहेंगे क्या कुछ हालात अभी वहां पर, लोगों में कितना उत्साह आज के इस दिन विशेष को देखते हुए? चलिए, लगता है उनसे संपर्क नहीं हो पा रहा है, उनसे जुड़ने की कोशिश हम करेंगे। गाजियाबाद की ओर चलते हैं, क्या कुछ वहां पर हालात बन रहे हैं ये जानने की कोशिश करते हैं। हैदर अली हमारे साथ में सहयोगी बने हुए हैं। हैदर, आपसे जानना चाहेंगे कितने फीसदी वोटिंग यहाँ पर अभी हो चुकी है, क्या हालात अभी वहां?
देखिए, अगर गाजियाबाद की बात की जाए तो गाजियाबाद में सिर्फ एक खोड़ा कॉलोनी है जो विधानसभा 55 साहिबाबाद में आती है, वहीं पर थोड़ा सा एक विरोध देखने के लिए मिला था, जहां पर रीना भाटी ने आरोप लगाए थे और कहीं ना कहीं पुलिस ने मुस्तैदी दिखाते हुए इस मामले को शांत करा दिया। लेकिन अगर गाजियाबाद की और 5 विधानसभाओं की बात की जाए तो कहीं से भी ऐसी कोई मामला सामने नहीं आया है। लोग आ रहे हैं, सकुशल वोट कर रहे हैं, भयमुक्त एक मतदान जो प्रशासन चाहता था वैसा हो रहा है। अगर बात की जाए तो अभी जो आंकड़े आए हैं वो 11 बजे तक जो आए तो 19% यहाँ पर मतदान हो चुका है। कहीं ना कहीं अगर बात की जाए तो गाजियाबाद में जहां युवा सब बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं और युवा जो एक है एक मेन जीत मानी जाती है किसी सरकार के लिए, बुजुर्ग हैं, 80 साल के हैं, 80 से प्लस हैं, वो भी खुद मतदान केंद्र पे आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जाहिर है कि इस बार लोग महापर्व के रूप में इसे मना रहे हैं, बदलाव चाहते हैं कुछ चीजों से, कुछ बीजेपी से खुश हैं तो वो बीजेपी को दोबारा से बैक लाना चाहते हैं, कुछ समाजवादी और आरएलडी के सपोर्टर हैं तो आरएलडी के सपोर्टर उसे समाजवादी पार्टी को दोबारा से लाना चाहते हैं, कुछ किसी की नीतियों से प्रभावित हैं, कुछ किसी के से नाराज बैठे हैं। अब ये तो 11 तारीख को ही डिसाइड हो पाए, 10 तारीख को डिसाइड हो पाएगा मार्च में, क्योंकि ऐसा है क्योंकि कुछ साइलेंट वोटर भी होते हैं जिनका अभी कुछ पता नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो कहते कुछ और हैं और करते कुछ और हैं। गाजियाबाद की बात की जाए, गाजियाबाद में जहां मैं विधानसभा 55 वो मुरादनगर विधानसभा में खड़ा हुआ हूँ, यहाँ पर जो सबसे ज्यादा दबदबा रहा है बीजेपी का रहा है, क्योंकि यहाँ पर 70% जो वोटर है वो बीजेपी के हैं। तो कहीं ना कहीं एक तरफा, क्योंकि यहाँ पढ़े लिखे लोग हैं, पॉश एरिया है, तो कहीं ना कहीं लोग ये आराम से अपने घर से निकल रहे हैं, क्योंकि जितनी धूप ऊपर बढ़ती जा रही है, सूरज ऊपर चढ़ता जा रहा है, लोग अपने घरों से बाहर निकल रहे हैं और मतदान तक पहुंच रहे हैं और मतदान कर भी रहे हैं और जागरूक भी कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जैसे कि बड़े बड़े सांसद भी हैं, विधायक भी हैं और कहीं ना कहीं मेयर हैं, तो वो भी लोगों को प्रोत्साहित कर रहे हैं, लोगों को मतदान तक केंद्र आने के लिए बात कर रहे हैं, क्योंकि जितना मतदान ज्यादा होगा उतनी ही जीत लोगों की सफलता ज्यादा दिखाई देगी। क्योंकि कभी ऐसा भी होता है कि जहां विरोध भी हो रहा है थोड़ा बहुत बूथों पर, कहीं ना कहीं उन लोगों की एक समझ है और कहीं ना कहीं एक लापरवाही है, क्योंकि कई महीने से ये प्रोग्राम चल रहा था कि जिसकी वोट नहीं बनी है वो अपनी वोट जाके बनवा लें, बीएलओ घर घर जाकर लोगों के वोट बना रही थी।
जी
लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो
इस बात को लाइटली नहीं ले पाए, जो कहीं ना कहीं इसमें इन्होंने लापरवाही बरती है, कहीं ना कहीं इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। आज अगर मतदान की बात की जाए, मैं खुद
चलिए, बिल्कुल बिल्कुल, तो लोगों में खासा उत्साह यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और पिछले चुनाव की अगर बात करें तो पिछले चुनाव के नतीजे कुछ ऐसे रहे थे कि बीजेपी का दबदबा यहाँ पर रहा था, लेकिन इस बार देखने वाली बात होगी कि जनता इनके कार्यकाल से और इनके कामों से कितनी खुश है। इसका फैसला आज सुरक्षित जनता यहाँ पर रखने वाली है। एक बार फिर से न्यूज रूम की ओर रुख करते हैं, जहां से अमित हमारे साथ में लगातार सहयोगी बने हुए हैं। अमित, आपसे जानना चाहेंगे, घोषणा पत्र की अगर बात करें तो यहाँ पर सभी ने अपने अपने ओर से यहाँ पर घोषणा पत्र पार्टियों की ओर से जारी किए गए हैं। सपा और बीजेपी के घोषणा पत्र में जो वादे लोगों से किए गए हैं, बहुत समानताएं यहां पर देखी गई है। क्या लगता है कितना ये लोगों को रिझाने में कामयाब हो पाएगी?
बिल्कुल प्रताप, बिल्कुल सही कहा आपने कि जो घोषणा पत्र दोनों ही पार्टियों की तरफ से जारी किए गए, हमने देखा कि बहुत सारी समानताएं उसमें हैं और कुछ घोषणा पत्र में चीजें ऐसी भी है जो बीजेपी ने पिछले बार भी इसमें शामिल की थी, लेकिन उन पर अभी तक अमल नहीं हो पाया, तो बीजेपी ने दोहराने की बात की है। अगर हम बात करें तो समाजवादी पार्टी जहां पर यह दावा करती है कि अगर हमारी सरकार आएगी तो हम मुफ्त में 1 लीटर पेट्रोल दो पहिया वाहन चालकों को देंगे, ऑटो चालकों को हम 6 किलो सीएनजी देंगे और इसके अलावा 3 लीटर का मुफ्त का पेट्रोल उन्हें मिलेगा, तो ये सिर्फ मुफ्त के वादे हैं। बीजेपी की अगर बात करें तो सिलेंडर देने का वादा बीजेपी ने भी किया है, सरकारी नौकरियों में जितने भी रिक्त पद है उसको भरने की भी घोषणा यहाँ पर पार्टी ने की है, समाजवादी पार्टी ने भी यही घोषणा की है। तो काफी समानताएं हैं, चाहे हम रोजगार के क्षेत्र में बात करें या फिर हम जो राशियों का वितरण होता है या फिर जिस वस्तुओं का वितरण होता है उसके मद्देनजर हम बात करें तो दोनों ही पार्टियों ने कहीं ना कहीं वोटरों को लुभाने के लिए कोई भी कसर नहीं छोड़ी है। और आपको यहाँ पर यह भी बता दें कि अखिलेश यादव ने पहले जब बयान दिया था कि जब भारतीय जनता पार्टी का घोषणा पत्र जारी हो जाएगा इसके बाद ही समाजवादी पार्टी का घोषणा पत्र आएगा, और हुआ भी ऐसा ही। भाजपा ने जिस तरह से अपना संकल्प पत्र जारी किया उसके ठीक बाद हमने देखा कि अखिलेश यादव की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और घोषणा पत्र सामने आया और 80 से भी ज्यादा पन्नों का उनका घोषणा पत्र था, लेकिन जो तमाम वादे थे वो कहीं ना कहीं मिले जुले हुए।
जी बिल्कुल बिल्कुल, तो तमाम वादे यहाँ पर राजनीतिक दलों की ओर से किए गए हैं। अब देखने वाली बात होती है कि जो लोगों को रिझाने के मकसद से राजनीतिक दलों की ओर से जो घोषणा पत्र जारी किया गया है, लोग इससे कितने संतुष्ट और खुश नजर आते हैं। आप हमारे साथ में जुड़े, तमाम जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया आपका। चलिए अब इसी बीच रुख करते हैं एक बड़ी खबर की ओर जो कि बागपत से मिल रही है। बीजेपी सांसद डॉक्टर सत्यपाल सिंह का आरएलडी गठबंधन पर हमला, टूट चुका है आरएलडी का गढ़, ये सत्यपाल सिंह ने कहा है। उन्होंने साथ ही ये भी कहा है कि कछुए की चाल चल वोट डालेगा बीजेपी का वोटर, किसान आंदोलन मुद्दा नहीं। कुछ लोगों ने किसानों पर को गुमराह करने की कोशिश की थी, किसानों को कुछ लोगों ने गुमराह किया था। बागपत के बासौली में मतदान करने पहुंचे से सांसद, इसी दौरान उन्होंने तमाम प्रतिक्रिया दी है और क्या कुछ उन्होंने कहा इस दौरान, आइए आपको सुनाते हैं।
मैं मतदान करने आया हूँ। सभी अपने गांव के लोगों से बोलूंगा कि सब लोग जो है मतदान करें, उस पार्टी के लिए मतदान करें जिन्होंने उनको सुरक्षा दी है, जिन्होंने उनको चौमुखी विकास दिया है, जिन्होंने महिलाओं और किसानों को सम्मान दिया है। आप लोगों ने कहानी सुनी है क्या खरगोश की और कछुए की? है, खरगोश कितना दौड़ता है, कछुआ धीरे धीरे चलता है। भारतीय जनता पार्टी उसी है, हमारे जो वोटर्स हैं वो उसी सके हैं।
किसका गढ़ बन गया? ये तो 10 मार्च बताएगा। भारतीय जनता पार्टी का गढ़ है, यही भारतीय जनता पार्टी के सारे विधायक हैं, भारतीय जनता पार्टी का यहाँ पर सांसद है।
और चलिए अब इसी बीच एक अच्छी तस्वीर हम आपको दिखाते हैं बागपत से। ससुराल से पहले मतदान स्थल पहुंचा दूल्हा, दूल्हे ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। लोगों से भी मताधिकार के प्रयोग करने की अपील उन्होंने की है। प्राथमिक विद्यालय पिलाना बूथ पर पहुंचकर दूल्हे ने मतदान किया है, अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। तो आज उत्तर प्रदेश में सभी की निगाहें टिकी हुई है क्योंकि 58 सीटों पर यहाँ पर वोटिंग यहाँ पर की जा रही है। कुल 11 जिले हैं जहां पर लोग पहुंचकर या अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं। तो इस खबर पर लगातार हम बने हुए हैं, पल पल की अपडेट्स आप तक पहुंचा रहे हैं और कितने फीसदी वोटों की वोटिंग यहां पर हो रही है, लोगों में खासा उत्साह, क्या कुछ स्थितियां यहां पर निर्मित हो रही है, हर एक खबर पर हमारी पैनी नजर है, हम बने हुए हैं इस पर। रुकने एक छोटे से ब्रेक के लिए, चलो लौटते हैं।